हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि आप जब भी Drawing करते हैं तो Drawing करते समय आपको Pencil को कैसे पकड़ना है जिससे कि आपका Drawing बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट बने। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये ज़्यादातर गलती जो है बिगिनर्स करते हैं, तो ये स्पेशली मैं वीडियो बिगिनर्स के लिए बनाया हूँ। तो दोस्तों अगर आप एक बिगिनर्स हैं तो बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि दोस्तों ये Drawing का बिल्कुल इम्पोर्टेंट पार्ट है। क्योंकि जब तक आपको अगर Pencil ढंग से नहीं पकड़ना आएगा दोस्तों, आप कोई भी चीज़ अच्छे से ड्रॉ नहीं कर पाओगे। तो रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आप अगर एक बिगिनर्स हैं तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना, जिससे कि आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाए कि Pencil को कैसे पकड़ना है। ठीक है दोस्तों, और साथ में दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी अच्छी वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और साथ में मेरे को सोशल मीडिया पर दोस्तों फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर के फॉलो कर लेना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि Pencil तीन तरीके से पकड़ा जाता है दोस्तों। तो सबसे पहला तरीका, बेसिक तरीका होता है दोस्तों कि आप जब भी स्केचिंग करें कुछ भी, तो आप इतना गैपिंग कभी भी Pencil का ऊपर पकड़ें। ठीक है दोस्तों, बिगिनर्स क्या गलती करते हैं कि बिगिनर्स बिल्कुल यहाँ पे पकड़ते हैं, जिससे कि उनका जो Drawing है बिल्कुल एक तो परफेक्ट बनता नहीं है, प्लस में पेज पे जो है ना बिल्कुल ऐसे दाग आ जाता है, वो बिल्कुल ऐसे गड़ा करके चलाते हैं, जिसकी वजह से पेज पे दाग आ जाता है। फिर बाद में अगर उनसे गलती हो जाता है तो वो चीज़ वो मिटाना चाहते हैं तो उसकी वजह से पेज पूरा ख़राब हो जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ कि नॉर्मली जितने भी आर्टिस्ट होते हैं वो बिल्कुल इस तरीके से पकड़ते हैं, इतना गैपिंग लेकर के पकड़ते हैं। अब बिल्कुल पकड़ते हैं तो इसको बिल्कुल हल्के हाथों से, इसको ज़्यादा इस पर ताकत नहीं लगाते, बिल्कुल हल्के हाथों से पकड़ते हैं, जिससे कि मतलब उनका जो ये कलाई है बिल्कुल हर तरफ घूम सके। और दूसरा तरीका होता है दोस्तों कि जो बड़े बड़े आर्टिस्ट होते हैं वो एक इस तरीके से भी पकड़ते हैं स्केचिंग करने के लिए। आपको ये भी मैं बताऊंगा कि इस तरीके का जो पकड़ने का स्टाइल होता है जिससे वो स्केचिंग करते हैं वो किस चीज़ में स्केचिंग इस तरीके से ज़्यादातर किया जाता है। और दूसरा तरीका ये होता है दोस्तों, इस तरीके से भी आप Pencil को पकड़ करके बड़े बड़े आर्टिस्ट जो है स्केचिंग करते हैं। तो ये जो दो तरीका है दोस्तों, तो ये दो तरीका जो होता है, तो ये दो तरीका फास्ट स्केचिंग के लिए होता है, जिसके लिए वो मतलब उसके स्केचिंग के बाद वो पेंटिंग करते हैं, ऑयल पेंटिंग हो या एक्रेलिक पेंटिंग हो, जो बोर्ड पे पेंटिंग होता है दोस्तों उसमें इस तरीके का स्केचिंग मतलब ज़्यादातर इस तरीके से Pencil पकड़ कर वो स्केच करते हैं, ताकि वो जल्दी जल्दी स्केच करके बाकी जो भी होता है उनका मतलब वो सब पेंटिंग में होता है, तो इसलिए उस पर ज़्यादा स्केचिंग में वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए इस तरीके से पकड़ के वो जल्दी जल्दी स्केच कर लेते हैं। कुछ आर्टिस्ट इस तरीके से भी पकड़ के जल्दी जल्दी स्केच कर लेते हैं, लेकिन नॉर्मल जो भी अगर Pencil वर्क करना हो, चाहे Pencil में जो कुछ भी बनाना हो, तो ज़्यादातर आर्टिस्ट इस तरीके से Pencil को पकड़ते हैं, इतना गैपिंग लेकर के। तो चलिए मैं आपको दोनों तरीके से बता देता हूँ कि बिगिनर्स क्या गलती करते हैं जिसकी वजह से उनका Drawing जो है अच्छा नहीं बन पाता है। तो चलिए मैं अभी आपको एक बिगिनर्स के तरीके से एक आई का Drawing Drawing बना करके दिखाता हूँ। देखिए जैसे बिगिनर्स इस तरीके से पकड़ते हैं और वो क्या करते हैं, ऐसे पेपर पर लेते हैं, पेपर पर लेकर के बिल्कुल इस तरीके से ऐसे गड़ा करके वो ऐसे बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद ऐसे करके वो ऐसे बनाते हैं। उस तरीके के बाद देखिए इस तरीके से गड़ा गड़ा करके वो बनाते हैं, जिससे कि अगर उनसे बाद में अगर मिस्टेक भी हो जाए, इस तरीके से ये बिगिनर्स करते हैं। अगर बाद में उनसे अगर मिस्टेक भी हो जाए तो अगर इसको अगर अपने इरेज करना चाहें तो ये पेज पे देखिए आप इस तरीके से, इस तरीके से ये पेज भी बिल्कुल आप देख सकते हो, पेज में इस तरीके से ये दाग आ जाता है। यही गलती सारे बिगिनर्स करते हैं। यही चीज़ नहीं करना चाहिए कि आप अगर इस यहाँ पे Pencil पकड़ोगे तो इस तरीके का ही रिजल्ट आएगा। तो इसलिए कभी भी इतना दूर पे गैपिंग पे पकड़ो, आपको जहाँ से आपको मतलब कंफर्टेबल फील हो। मेरे को तो यहाँ से कंफर्टेबल फील होता है तो मैं इतना पे पकड़ता हूँ। अगर इससे ऊपर भी अगर आपको कंफर्टेबल फील होता हो तो आप इतने ऊपर से भी पकड़ सकते हैं। उसके बाद आप देखिए मैं अब अपने तरीके से एक आई का स्केच बनाता हूँ, ठीक है दोस्तों। देखिए अब बिल्कुल हल्के हल्के प्रेशर से, इसको ज़्यादा प्रेशर इसको नहीं देना है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से। इससे दोस्तों एक बेनिफिट है कि अगर आपका यहाँ पे कभी कहीं पे मिस्टेक भी हो जाता है तो आप इसको इरेज करोगे तो ये पेज पे दाग नहीं आने देगा। ये एक फ़ायदा है। इस तरीके से अगर आप Pencil पकड़ करके कभी भी अगर आप स्केच करते हो तो आपका जो है कभी Pencil का दाग पेज पे नहीं आएगा। अब देखिए इस तरीके से कर सकते हो। देखिए इस तरीके से आप हल्का हाथों से करोगे तो आपका जो Drawing जो है बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो यही गलती बिगिनर्स करते हैं जो कि उन्हें नहीं करना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो आप कभी भी Pencil को पकड़े तो इतने गैपिंग ले करके पकड़े, ठीक है। अब दूसरा चीज़, जब भी आप अगर शेडिंग करते हैं तो शेडिंग आप इस तरीके से भी पकड़ कर कर सकते हैं, जिससे कि आपका मतलब पेज पे कभी दाग नहीं आएगा। देखिए इस तरीके से भी आप शेडिंग कर सकते हैं, इससे आपका फास्ट शेडिंग भी होगा और जो Pencil का दाग है उस पेज पे कभी नहीं आएगा। देखिए इस तरीके से आप मिक्स भी इसको अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है दोस्तों, कोई भी अगर आप Drawing कर रहे हो तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है कि सबसे पहला कि आप अगर आप Pencil को अगर अच्छे से अगर आप पकड़ना आ जाएगा तो आप कोई भी Drawing अच्छे से कर पाओगे, फास्ट कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से बिल्कुल हल्के हाथों से आप जब भी कुछ भी ड्रॉ करें तो बिल्कुल हल्के हाथों से करें। और इससे एक और बेनिफिट है दोस्तों कि आपका जो कलाई है, अगर आप इतना भी पकड़ते हो तो आपका कलाई अच्छे से फोल्ड हो पाएगा। देखिए इस तरीके से इस तरीके से आप कर सकते हो। अगर राउंड राउंड घुमाना है तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। आप जहाँ भी घुमाना चाहो कलाई घूम सकता है यहाँ से। और अगर आप बिगिनर्स करते हैं क्या कि यहाँ से पकड़ते हो तो यहाँ से आप कैसे घुमाओगे बताओ, यहाँ से आप घुमाओगे तो बिल्कुल इस तरीके से दाग आ जाएगा, अच्छे से हो नहीं पाएगा। तो सबसे बेसिक तरीका यही है दोस्तों, सबसे अच्छा तरीका है। अब जो भी स्केच बनाते हो तो आप इस तरीके से करोगे तो आपका बिल्कुल अच्छे से शेडिंग वगैरह कुछ भी करना हो तो आपका कलाई मेन जो होता है दोस्तों ये मसल, अगर ये आपका अच्छे से घूमेगा तो आपका स्केचिंग बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है दोस्तों Drawing का, कि अगर आप इसको ज़्यादातर इसको अगर फ्री करना है दोस्तों तो इसके लिए आपको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करना होगा लाइनिंग का, ठीक है दोस्तों। तो ये इस तरीके से होता है। ये अगर आपका अच्छे से घूमने लगा तो आप कोई भी स्केच बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से बना पाओगे। तो यही कुछ इम्पोर्टेंट बात था जो pencil को लेकर के, तो मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। तीन तरीके का pencil पकड़ने का होता है जो। तो दोस्तों जो भी pencil पकड़ने का बेसिक तरीका था मैंने आपको सारा कुछ बता दिया, ठीक है दोस्तों। आप एक इसको एक बार ट्राई करना, उसके बाद आप खुद ही रिजल्ट देख पाओगे कि आपका Drawing में कितना काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट दिखने लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि आपको pencil पकड़ने का जो भी नॉलेज था आपको अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो Like ज़रूर कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद अगर साथ में अगर दोस्तों मेरे channel पर आप नए हैं तो channel को Subscribe करके बेल icon प्रेस कर देना, ताकि जो भी आर्ट से रिलेटेड नॉलेज हो, चाहे अच्छे अच्छे मैं वीडियो अपलोड करूं, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।